फ्रेंड्स, काफ़ी ऐसे एंड्रॉयड यूजर्स होते हैं जो काफ़ी सारी ईमेल आईडीज़ को अपने फ़ोन में लॉगिन करके रखते हैं। लॉगिन तो बड़ी आसानी से हो जाता है क्योंकि वहाँ पर ऐड अकाउंट का ऑप्शन देखने को आसानी से मिल जाता है, लेकिन जब बात आती है उसको Logout करने की, जिस ईमेल आईडी को आपने लॉगिन किया है या फिर ईमेल आईडी बोलो, जीमेल आईडी बोलो या फिर गूगल अकाउंट बोलो, सारा कुछ एक ही होता है। यानी कि जो at the rate Gmail dot com वाली आईडी होती है ना, उसको आप Logout किस तरीके से कर सकते हो फ़ोन से। तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही आती है कि काफ़ी यूजर्स उसको लॉगिन तो कर लेते हैं ऐड अकाउंट पे क्लिक करके, यहाँ पर आप देख सकते हो ऐड अकाउंट का ऑप्शन आसानी से देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आप इस ईमेल आईडी को Logout करना चाहते हो, आपके फ़ोन से Logout करना चाहते हो, तो आपको Logout का, साइन आउट का या फिर रिमूव अकाउंट का कहीं भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आपने कोई भी ईमेल आईडी को आपके फ़ोन में लॉगिन किया है और उसको आप अपने फ़ोन से Logout करना चाहते हो, साइन आउट करना चाहते हो या फिर इसको रिमूव करना चाहते हो, तीनों बात एक ही है, साइन आउट, Logout, रिमूव। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको कंप्लीट बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपनी जीमेल आईडी को, गूगल अकाउंट को रिमूव कर सकते हो अपने फ़ोन से, यानी कि Logout कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, कंप्लीट वीडियो को एंड तक देख लेना और वीडियो से अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है, वीडियो से अगर आपको हेल्प मिलती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हो, यहाँ पर मैं मोबाइल के होम स्क्रीन पर आ चुका हूँ। अभी फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर जीमेल अकाउंट को यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे मैंने जीमेल को ओपन किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर जो आपका ईमेल आईडी का लोगो वो दिख जाता है। तो सिंपल आप उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैंने सिर्फ एक ही ईमेल आईडी यहाँ पर लॉगिन है। आपके यहाँ पर मल्टीपल अकाउंट भी लॉगिन हो सकते हैं, कुछ इस तरीके से यहाँ देख सकते हो, कुछ इस तरीके से मल्टीपल अकाउंट भी लॉगिन हो सकते हैं। लेकिन आपको जो भी अकाउंट है उसको सिंपल Logout कर सकते हो बड़ी आसानी से। तो उसको मैं बताऊंगा किस तरीके से आप कर सकते हो। मैंने बताया था कि आप ऐड अकाउंट करके तो इसको साइन इन कर सकते हो, लेकिन इसको Logout कैसे करना है उसके लिए आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो मैनेज your Google account का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेकिन अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ देख सकते हो कुछ थोड़ी इस तरीके का अभी लोडिंग ले रहा है। लोडिंग लेने के बाद में यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शन है, होम का है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन का है, डाटा एंड प्राइवेसी का है, इनकी काफ़ी सारे ऑप्शन है। लेकिन यहाँ पर आपको कहीं भी Logout, साइन आउट का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अब चलते हैं मोबाइल की सेटिंग में। तो यहाँ देख सकते हो मोबाइल की सेटिंग में आना है आपको और मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद में थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गूगल का। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हो गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सिंपल आपको उस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो जो भी आपकी ईमेल आईडी लॉगिन है ना वो सारी यहाँ पर आ जाती हैं। देख सकते हो जो मेरी एक ही ईमेल आईडी है वो आ चुकी है। अगर इस पर सिंपल आप क्लिक करते हो तो जितनी भी आपकी ईमेल आईडी है वो सारी यहाँ पर आ जाती है। तो सिंपल आपको उसको सेलेक्ट कर लेना है, जो भी ईमेल आईडी को आप Logout करना चाहते हो उसको सिंपल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शन है। तो यहाँ भी अपन को कहीं भी Logout का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा है। अब वापस आपको आना है बैक। अब आपको वापस आना है बैक और बैक आने के बाद में यहाँ पर देख सकते हो गूगल के नीचे ही एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट एंड स्निक का।
तो फ्रेंड्स सिंपल आपको उस पर क्लिक करना है। अकाउंट एंड स्निक के ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करते हो तो जितने भी आपके फ़ोन में अकाउंट लॉगिन है ना, वो सारे यहाँ पर आ जाते हैं। अब सिंपल आपको नीचे की साइड स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे नीचे आने के बाद में गूगल का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स सिंपल आपको गूगल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो जो भी आपकी ईमेल आईडी लॉगिन है, यहाँ पर देख सकते हो मेरी सिर्फ एक ही ईमेल आईडी लॉगिन है, इसलिए एक ही आ रही है। और यहाँ पर आप चेंज भी कर सकते हो, जिस ईमेल आईडी को आपको Logout करना है ना उसको सिंपल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर देख सकते हो नीचे की साइड मोर का ऑप्शन देखने को मिला है, थ्री डॉट्स का ऑप्शन, मोर का ऑप्शन है यहाँ पर मेरे नीचे आ रहा है, आपके शायद ऊपर आ सकता है, कहीं भी आ सकता है, लेकिन आपको थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलेगा हंड्रेड परसेंट। तो फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पर देख सकते हो रिमूव अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स अगर आप अपनी ईमेल आईडी को, गूगल अकाउंट को अपने फ़ोन से Logout करना चाहते हो, साइन आउट करना चाहते हो, तो यहाँ पर आपको रिमूव अकाउंट करना होगा। जैसे ही आप रिमूव अकाउंट कर देते हो तो आपके फ़ोन से Gmail id logout हो जाती है। और फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूँ, काफ़ी के मन में क्वेश्चन आता है कि रिमूव अकाउंट करने से कहीं आपका जीमेल अकाउंट डिलीट तो नहीं हो जाएगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, रिमूव अकाउंट करने से आपका जीमेल अकाउंट डिलीट नहीं होता है, वो सिंपल आपके फ़ोन से Logout होता है। वापस आप उसको लॉगिन करना चाहते हो तो वापस आपको आईडी पासवर्ड लगा के लॉगिन कर लेना है, वापस सिंपल आपका लॉगिन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी फिलहाल मैं आपको बता रहा था कि Logout कैसे कर सकते हैं, तो आपको सिंपल रिमूव अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपके फ़ोन से ये Gmail id logout हो जाएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट बता दिया कि आप किस तरीके से आपका जो जीमेल अकाउंट है उसको Logout कर सकते हो, गूगल अकाउंट को Logout कर सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो से अगर आपको हेल्प मिली तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.